Hi, good evening. तो आज हम डिस्कस करेंगे different type of motions in India, जिसमें हम अलग अलग motions को डिस्कस करेंगे। अब सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि motion होता क्या है, motion का मतलब क्या है, पर हम इस तरीके से नहीं पढ़ेंगे, हम वर्ड बाय वर्ड नहीं देखेंगे, हम इसमें इंपॉर्टेंट डेफिनेशन को ब्रेक करके पढ़ेंगे। motion आपका कुछ फॉर्मल प्रपोजल्स होते हैं जो कि आपके हाउस में, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा में हो, उसमें in front of the whole house motions आपके रखे जाते हैं। और motion किसी भी पर्टिकुलर डिस्कशन से रिलेटेड होते हैं। पर्टिकुलर डिस्कशन का मतलब है कोई भी मैटर हो सकता है, कोई पर्टिकुलर ऐसा कोई फिक्स मैटर नहीं होता जिसके ऊपर motion लाया जाता है, ठीक है। बट एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि हाउस का जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, आप देखते हैं कि लोकसभा के presiding officer speaker of India होते और स्पीकर ऑफ लोकसभा होते हैं, और राज्यसभा के presiding officer chairman of Rajya Sabha होते हैं, ठीक है। तो लोकसभा के presiding officer speaker of Lok Sabha, Rajya Sabha के presiding officer chairman of Rajya Sabha, और चेयरमैन ऑफ राज्यसभा ही वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब मैं आपको ये क्यों बता रहा था कि कौन चेयरमैन है या कौन स्पीकर है, क्योंकि हाउसेस के बारे में जब हम देखते हैं तो कंफ्यूजन हो जाती है, because हम दोनों लोकसभा और राज्यसभा के कॉन्टेक्स्ट में स्पीकर ही यूज़ कर लेते हैं कई बारी, बट अगर हम पर्टिकुलरली देखें तो लोकसभा का स्पीकर होता है, राज्यसभा का चेयरमैन होता है, और हम chairman of Rajya Sabha is vice president of India, Bharat के उपराष्ट्रपति ही होते हैं। तो अब तक मैं बता चुका हूँ आपका कि motions फॉर्मल प्रपोजल होते हैं जो कि आपका उस पर्टिकुलर हाउस को कुछ पर्टिकुलर वे में एक्ट करने के लिए या कोई एक्शन लेने के लिए मोटिवेट करते हैं। किसी भी पर्टिकुलर डिस्कशन के ऊपर पर सबसे पहले उसमें स्वीकृति चाहिए प्रिसाइडिंग ऑफिसर की, चाहे वो लोकसभा के स्पीकर हो या राज्यसभा के चेयरपर्सन हो। उसके बाद एक बार या तो ये एक्सेप्ट हो सकता है या तो ये रिजेक्ट हो सकता है हाउस के लोग जितने भी मेंबरान हैं, जितने भी मेंबर्स हैं, उनकी वोटिंग के बाद, whether they are voting in favor of the particular motion or whether they are not voting in favor of the particular motion. वो सिचुएशन को कंसिडर करने के बाद a motion is passed. Let's say voting होती है, आपको आपने कई बार देखा होगा कि स्पीकर ऑफ the Lok Sabha और राज्यसभा चेयरमैन वोट करवाते हैं कि those who are in favour say aye, those who are against say no. तो ध्वनि मत से कई बार वोटिंग होती है, कई बार पर्टिकुलर वोट्स डलते हैं, कंप्यूटर यूज होता है उसमें। तो अब मैं आपको motion क्या होता है, कैसे प्रैक्टिकली काम करता है, वो मैं बता चुका हूँ। नेक्स्ट आपको मैं बता रहा हूँ types of motions. तो इंडिया में तीन टाइप के motion होते हैं। First one is Substitute motion. First one is substitute motion, second one is substantive motion, third one is subsidiary motion. अब मैंने आपको नाम तो बता दिया, मुझे एक्सप्लेन भी करना है इनको, तो वन बाय वन मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा जी। तो सब्सटैंटिव motion का मतलब होता है ये कुछ इंडिपेंडेंट प्रपोजल्स होते हैं, पर ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर से जुड़े हुए इंडिपेंडेंट प्रपोजल होते हैं। वो इंपॉर्टेंट मैटर हो सकते हैं जैसे कि राष्ट्रपति का महाभियोग, इम्पीचमेंट ऑफ the president, या removal of chief election commissioner. Chief election commissioner को उनके निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयोग के कमिश्नर को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को उनके हाउस से, उनके ऑफिस से रिमूव करना। नेक्स्ट है आपका सब्सटीट्यूट motion. सब्सटीट्यूट motion का मतलब होता है कि आपका कोई ओरिजिनल motion चल रहा था, उसको हटा के उसको सब्सटीट्यूट करके एक और motion उस अपनी जगह बना लेता है, तो एक तरीके से ऑल्टरनेट हो गया उस motion का। तो alternate to a motion is called substitute motion. अगर एक बार हाउस इसको अडॉप्ट कर लेता है तो ओरिजिनल motion की जगह ये आ जाता है, सब्सटीट्यूट हो जाता है। तीसरा है सब्सिडरी motion. सब्सिडरी motion का अपने आप में कोई मतलब नहीं होता, अपने आप में कोई मकसद नहीं होता, बट आपका जो ओरिजिनल motion है उसमें ऐड ऑन हो जाता है और इसके साथ ऐड ऑन होकर उस motion के साथ फंक्शन करता है, it acts as a subsidiary, उसके साथ जुड़ जाता है, ठीक है। बट सब्सिडरी motion के भी अब तीन सब टाइप्स हैं। अभी तो हमने motions के साथ तीन सब टाइप देखे, अब हम सब्सिडरी motion के तीन सब टाइप देखेंगे। सबसे पहले तो है आपका ancillary motion. What is ancillary motion? Ancillary motion is, अगर मैं आपको इसका मतलब बताऊं, it is used as a regular way of proceedings with various kind of business. कि अपने आप में इसकी कोई अहमियत नहीं है, रेलेवेंस नहीं है, पर मल्टीपल चीज़ों के साथ जब मल्टीपल motions के साथ इंक्लूड होता है तब वो it helps in the carrying of the business of the house. अलग अलग तरीके से हाउस के फंक्शनिंग में अपना रोल प्ले करता है एंसिलरी motion. एंसिलरी शब्द का मतलब ही है किसी चीज़ के साथ जुड़ना और जुड़ के इंपॉर्टेंट पार्ट फॉर्म करना, मतलब मेन चीज़ नहीं होती एंसिलरी, एंसिलरी एक एड ऑन होता है, right. Next is superseding motion. नाम से ही समझ पा रहे होंगे किसी चीज़ को सुपरसीड कर लेगा, उसकी जगह अपनी जगह बना लेगा। तो ये एक डिबेट के दौरान ही लाया जाता है सुपरसीडिंग motion. और डिबेट किसी और चीज़ की ऊपर चल रही होती है, पर अगर आपको let's say CAA के ऊपर डिबेट चल रही है, अभी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, उसको हटा के उसकी जगह अगर आप सुपरसीड कर लेते हो NRC के इशू को, तो उसके ऊपर अगर हम ऐसा सुपरसीडिंग motion लाते हैं तो ये केस होगा।
हमारा टाइप बी। टाइप सी है अमेंडमेंट। अमेंडमेंट सुपरसीडिंग से थोड़ा अलग है। अमेंडमेंट आपका मॉडिफाई कर लेता है किसी पार्ट को ओरिजिनल motion के। सीएए के बारे में अगर चर्चा चल रही थी तो उसमें आप अमेंडमेंट करके दिल्ली राइट्स के बारे में भी कुछ इंक्लूड करवा सकते हैं। तो what I am trying to say कि उसी से रिलेटेड है, इसलिए अमेंड हो जाता है ओरिजिनल motion में, उसका पार्ट बन जाता है। या तो चेंज कर देता है ओरिजिनल motion को या तो उसे सब्सटीट्यूट ही कर देता है। तो पुराना motion हटा के उस पार्ट ऑफ पुराना motion हटा के नया पार्ट लाना है। मतलब अमेंडमेंट का अगर आपको मैं रियल लाइफ एग्जांपल दूं, सीएए में आप प्लस करवा रहे हो दिल्ली राइट्स, दिल्ली राइट्स, और सुपरसीडिंग motion में सीएए का टॉपिक हटा के ही दिल्ली राइट्स ले आए, सीएए का टॉपिक खत्म। और एंसिलरी तो जुड़ रहा है। एंसिलरी और अमेंडमेंट में क्या फ़र्क है? अमेंडमेंट एक मतलब अगर आप एंसिलरी में देख रहे हो सीएए की डिबेट चल रही है तो उसमें एनआरसी तो जुड़ेगा ही जुड़ेगा। अगर आप रियल लाइफ एग्जांपल्स देखें आजकल की ये दोनों की डिबेट एक साथ हो रही है तो ये एंसिलरी motion होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं क्लोजर motion. <clears throat> नाम से ही समझ पा रहे होंगे क्लोजर motion, ये motion कुछ क्लोज करने की अपील करता है, किसी चीज को काटने की अपील करता है। तो ये motion आपका लोकसभा के मेंबर लेकर आते हैं to cut short the debate. Debate को वहीं पर रोक देना है, उस डिबेट को रोककर कुछ और बहुत इंपॉर्टेंट मैटर को हाउस के समक्ष रखना है, हाउस के प्रति रखना है, उसके बाद उसके ऊपर चर्चा हो, ये प्रयास होता है क्लोजर motion का। एक बार हाउस अप्रूव कर देता है, ये लोकसभा और राज्यसभा दोनों में क्लोजर motion लाया जा सकता है, पर एक बार हाउस अप्रूव कर देता है, डिबेट वहीं पर पहले जो चल रही थी रुक जाती है, and the new matter is put to vote कि दूसरे टॉपिक के ऊपर क्या हमें डिबेट करनी चाहिए नहीं चाहिए, और मैटर से आपका डिसाइड होता है कि whether closure motion is successful और not, right. Okay, तो अब मैं आपको चार तरीके के क्लोजर motion बताऊंगा। First one is simple closure. अब सिंपल क्लोजर के अंदर एक जो मेंबर होता है और a particular member of the house जिसको लगता है कि कोई पर्टिकुलर मैटर है जिस पे अब तक काफ़ी हद तक डिबेट हो चुकी है, अब डिबेट का टाइम ख़त्म, अब उस पर सीधा हम वोट करते हैं, तो वो होता है simple closure. I repeat, simple closure वो क्लोजर होता है जब एक एमपी दरख्वास्त करता है पार्लियामेंट से कि इस मैटर पे हम काफ़ी सारी डिबेट कर चुके हैं, adequate amount of debate happen हो चुकी है, अब तक कंप्लीट हो चुकी है, अब डिबेट पे वोटिंग होनी चाहिए, मतदान होना चाहिए। नेक्स्ट है क्लोजर बाय कंपार्टमेंट्स। अब क्लोजर बाय कंपार्टमेंट्स का क्या मतलब है, आप समझ पा रहे हैं? कंपार्टमेंट में बांटा जाता है एक बड़े बिल को, एक बहुत बड़ा बिल है, उसको पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, कंपार्टमेंट में डिवाइड कर देंगे, और उसमें डिवाइड करने के बाद उस पर डिबेट होगी।
या अब डिबेट के अंदर अब जो पार्ट में आपको ब्रेक की, जो बिल को पार्ट में ब्रेक किया है उसको या तो पूरी तरह और डिबेट किया जाता है, अदरवाइज एंटायर पार्ट को यूज़ करके, पूरे पार्ट को यूज़ करके वोटिंग करवाई जाती है। कंपार्टमेंटलाइजेशन का फ़ायदा ये होता है कि जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं उन पर ज़्यादा फोकस किया जा सकता है, जो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है पार्ट उन पर हल्की फुल्की चर्चा करके उन्हें पास कर दिया जाता है। बट जो इंपॉर्टेंट पार्ट है चर्चा भी उसमें काफ़ी हद तक होती है और अल्टीमेटली क्लोज उनको करा जाता है after entire debate. Okay, next one is kangaroo closure. आपने कंगारू को रियल लाइफ में देखा होगा, एक जगह से दूसरी जगह कूदता है ऐसे, है ना। तो अब सोचो, एक ये हो गया motion, एक ये पर्टिकुलर motion हो गया, एक ये पर्टिकुलर motion हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया। मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, clause A, clause B, clause C, clause D, clause E, clause F. B important नहीं है, डी इंपॉर्टेंट नहीं है, एफ इंपॉर्टेंट नहीं है, ए है, सी है और ई है। इस केस के अंदर आपका कंगारू जैसे कूदता है वैसे ही आपका मैटर पर discussion A to C move हो जाएगा, ए टू सी मूव हो जाएगा और सी टू ई मूव हो जाएगा, और जो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है उन पर कोई आपका डिस्कशन नहीं होगा या डिबेट नहीं होगा। ठीक है, सिर्फ इंपॉर्टेंट क्लॉजेस के ऊपर डिबेट होगा, उन्हीं पर वोटिंग होगी, और जो आपके इतने इंपॉर्टेंट नहीं है स्किप कर दिया जाएगा उन्हें। तो ये होता है kangaroo closure. Next one is guillotine closure. अब गियोटीन शब्द का मैं आपको अगर मतलब बताऊं, फ्रांस के अंदर एक सजाए मौत देने का तरीका होता था आज से 200-300 साल पहले, जब फ्रांसीसी क्रांति हुई थी, फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था, तो उसके अंदर सजाए मौत का तरीका क्या था कि ये एक ऊपर लकड़ी का स्टैंड है, ये एक नीचे लकड़ी का स्टैंड है, बीच में एक इंसान के सर गर्दन को फंसाने की जगह है, यहाँ पे इंसान की गर्दन फंसाई जाती थी और एक बहुत बड़ा ब्लेड ऊपर लटका होता था, रस्सी से बंधा होता था, और रस्सी की कमान किसी व्यक्ति के हाथ में, ऑब्वियसली कोई वो जल्लाद होगा जिसके हाथ में होगी। जैसे ही जल्लाद रस्सी छोड़ता था, ब्लेड बहुत ताकत से नीचे गिरता था और उस आदमी की जिसको सजाए मौत दी जा रही है उसकी गर्दन टूट के नीचे गिर जाती थी। तो ये बहुत बहुत demeaning way of killing someone था, it was a very demeaning way. तो मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि गियोटीन क्लोजर के अंदर क्या होता है। गियोटीन का मैंने आपको मतलब बता दिया, इसको गिलोटीन नहीं गियोटीन कहते हैं, फ्रेंच शब्द है। अब ऐसे ही जब एक साथ पूरे धड़ के ऊपर, पूरे गर्दन के ऊपर ब्लेड गिर रहा है, वैसे ही रियल लाइफ में जितने भी पार्ट जिन पे अभी तक डिस्कशन नहीं हुई है ऑफ अ पर्टिकुलर बिल या कोई रेजोल्यूशन हो सकता है, उनको एक साथ इकट्ठा किया जाता है, सबको एक साथ इकट्ठा करके उन पर वोटिंग करवाई जाती है। ठीक है, क्योंकि ऐसा क्यों होता है, ऑब्वियसली समय की कमी रही होगी, जितना समय मिला था वो ख़त्म हो गया। ठीक है, इस वजह से सबको एक साथ वोटिंग के लिए रख दिया जाता है एंड अल्टीमेटली उस पर वोट करवा के उसको motion को क्लोज किया जाता है। तो this is a sort type of closure motion. अब तक हम सिंपल motion की बात कर चुके हैं, अब तक हम कंपार्टमेंटल क्लोजर की बात कर चुके हैं, अभी तक हम कैंगरू क्लोजर की बात कर चुके हैं और गियोटीन क्लोजर की बात कर चुके हैं। अब नेक्स्ट हम देखते हैं प्रिविलेज motion. प्रिविलेज motion आपको एक बात याद रखनी है कि एक हमेशा मिनिस्टर के खिलाफ ही चलाया जाता है, क्योंकि मिनिस्टर्स को और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के मेंबर्स को कुछ पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस मिलते हैं। तो क्या आपको याद रखना है एक चीज़ की मिनिस्टर्स के खिलाफ होता है, मिनिस्टर्स की आपके कुछ पार्लियामेंट्री प्रिविलेज रखते हैं। और एक एमपी मतलब एक प्राइवेट मेंबर, एमपी या प्राइवेट मेंबर। अब प्राइवेट मेंबर क्या होता है, ये सवाल आएगा आपको। तो any MP except council of minister का मेंबर, मतलब मिनिस्टर, जिसमें प्राइम मिनिस्टर भी आता है ऑब्वियसली, तो वो प्राइवेट मेंबर कहा जाता है। कोई भी एमपी बशर्ते एक्सेप्ट कि वो प्राइवेट मेंबर, कि वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का मेंबर ना हो, उनको प्राइवेट मेंबर कहा जाता है। ठीक है, आगे मैं आपको बता रहा हूँ, अगर मिनिस्टर ने कोई प्रिविलेज ब्रीच किया है, अपना ब्रेक किया है, प्रिविलेज ब्रीच का मतलब क्या है? या तो उन्होंने कोई बात झूठी बोली है, या तो उन्होंने कोई बात छुपाई है, फैक्ट्स विद होल्ड करे हैं, ये गलत फैक्ट दिए हैं, तो उस केस के अंदर आपका प्रिविलेज motion लाया जाता है। और प्रिविलेज motion का मेन पर्पस होता है कि एक पर्टिकुलर मिनिस्टर को उसके लिए सज़ा दी जाए, उस प्रिविलेज ब्रेक करने के लिए सज़ा दी जाए। ठीक है, किसके खिलाफ होता है प्रिविलेज motion? मिनिस्टर के खिलाफ होता है। कौन ला सकता है? Any private member. ठीक है, क्या और किस वजह से दिया जाता है? प्रिविलेज ब्रीच किया, कैसे प्रिविलेज ब्रीच कर सकता है? तो झूठ बोल के या तो बातें छुपा के। अल्टीमेटली उसको हम पनिश करना चाहते हैं, पेनल्टी देना चाहते हैं। पेनल्टी और पनिश का एक सब शब्द और होता है सेंश्योर, डांटना, सेंश्योर, रिब्यूक, ये कुछ शब्द होते हैं कि किसी को डांट या फटकार लगानी है, इसलिए प्रिविलेज motion लिया जाता है। नेक्स्ट है आपका कॉलिंग अटेंशन motion. नाम से समझ पा रहे होंगे, बहुत सिंपल है, कॉलिंग अटेंशन। कॉलिंग अटेंशन का मतलब ये होता है कि पार्लियामेंट के समक्ष एक मेंबर कोई मैटर ऐसा लेकर आया है जो कि बहुत ज़रूरी है, तो जिसके लिए आपकी किसी पर्टिकुलर मिनिस्टर या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की अटेंशन लेना बहुत ज़रूरी है कि आप ध्यान दो इस मैटर के ऊपर, ये देश के लिए बहुत ज़रूरी है। ये यूपीआई है, और यूपीआई क्या होता है? अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस से रिलेटेड है। ये आपको टर्म याद रखना है, यूपीआई। ऐसा मैटर जो कि अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस से रिलेटेड है, उसको हम आपकी मिनिस्टर की अटेंशन में लेकर आ रहे हैं, उसे कॉलिंग अटेंशन motion कहते हैं। अब पर हमारे पास जीरो our भी होता है, जो कि पार्लियामेंट का, जो भी कि आपका लोकसभा का शुरुआती का शुरुआत सेशन शुरू होने का डे का, it is one of the first few hours, ठीक है। तो बट उसमें डिबेट करी जा सकती है, तो फिर हमें कॉलिंग अटेंशन motion क्यों चाहिए? देखिए, कॉलिंग अटेंशन motion और ज़ीरो our दोनों एक भारतीय पार्लियामेंट का एक नया अब इनोवेशन है। ये हमारे ही पार्लियामेंट में आपको मिलता है। शुरुआत में हमने खुद इसको डिज़ाइन किया है, क्रिएट किया है और इंक्लूड किया है हमारे पार्लियामेंट्री प्रोसीजर के अंदर, ठीक है। और क्योंकि आपका ज़ीरो our India के किसी भी हाउस के रूल ऑफ प्रोसीजर में मेंशन नहीं है, और वही सेम टाइम पे कॉलिंग अटेंशन motion हमारे रूल्स ऑफ प्रोसीजर में मेंशन है, तो इसी वजह से, I repeat, इसी वजह से कॉलिंग अटेंशन motion इंडिया में यूज़ किया जाता है by bringing it under the rules of procedure of the house, और एक मिनिस्टर के खिलाफ लाया जाता है उनका ध्यान खींचने, आकर्षित करने के लिए किसी यूपीआई के ऊपर, अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर के ऊपर। नेक्स्ट हम देख रहे हैं एडजर्नमेंट motion. अब तीन चार आपके motion है, जैसे कि एडजर्नमेंट motion हो गया, नो कॉन्फिडेंस motion हो गया। ये थोड़े इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि आपका, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे लिखा है 50 मेंबर्स की ज़रूरत होती है, यहाँ पे स्वीकृति चाहिए होती है, सपोर्ट चाहिए होता है। तो एडजर्नमेंट motion के अंदर पार्लियामेंट की अटेंशन एक पर्टिकुलर मैटर के ऊपर लाई जाती है। सारा उसमें उस टाइम पे उस पर्टिकुलर सिचुएशन के अंदर जो भी मैटर पार्लियामेंट में चल रहा होता है सबको एक किनारे रख दिया जाता है और एक नए मैटर के ऊपर जो कि अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का होता है वो उसको पार्लियामेंट के समक्ष रखा जाता है। कम से कम 50 MPs का सपोर्ट चाहिए होता है एडजर्नमेंट motion के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली रोज़मर्रा का जो काम है या जो अभी नॉर्मली पार्लियामेंट में काम चल रहा था वो डिसरप्ट हो जाएगा, राइट। और एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिवाइस है ये, आप देख पा रहे हैं कि रोज़मर्रा का काम डिस्टर्ब हो रहा है तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिवाइस तो है ही। एक और चीज़ है एडजर्नमेंट motion, अगर एक बार ये एडजर्नमेंट motion पास हो जाता है गवर्नमेंट के खिलाफ लोकसभा के अंदर, तो एक तरीके से सरकार के खिलाफ वोटिंग होती है। क्या मतलब, लोकसभा में 50% से ज़्यादा सीटें सरकार के पक्ष में हो तभी सरकार केंद्र में अपनी सरकार बना सकती है, तभी गवर्नमेंट जो है केंद्र सरकार चला सकती है, राइट। कॉन्फिडेंस motion कहते हैं इस चीज़ को। अगर 50% से ज़्यादा भी गैदर नहीं कर पाए एडजर्नमेंट motion में सरकार, तो एक तरीके से सरकार को झटका है, ये सेंसर है सरकार को। राज्यसभा में तो ये डिवाइस यूज़ भी नहीं होता है, सिर्फ लोकसभा में होता है। इसलिए मैंने बोला कि दो तीन इंपॉर्टेंट motions हैं Lok Sabha related, adjournment motion, confidence motion है, नो कॉन्फिडेंस motion, वो भी अभी हम डिस्कस करेंगे। एडजर्नमेंट motion का ऑब्जेक्टिव क्या था वो बता दिया, कितने मेंबर सपोर्ट करते हैं वो बता दिया, लोकसभा के अंदर यूज़ होता है राज्यसभा में नहीं होता वो भी मैंने बता दिया। और एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको याद रखना है एडजर्नमेंट motion से रिलेटेड है कि डिस्कशन आप एडजर्नमेंट motion का should not last for less than 2 hours and 30 minutes, मतलब 2.5 घंटे से कम समय पे चर्चा नहीं होनी चाहिए, इससे ज़्यादा ही होनी चाहिए। मिनिमम न्यूनतम इतना है, इतने समय के लिए चर्चा होनी चाहिए लोकसभा के अंदर एडजर्नमेंट motion के ऊपर। और अब जो अधिकार है एडजर्नमेंट motion लाने का, उसमें कुछ पर्टिकुलर रिस्ट्रिक्शन भी हैं। जैसे हम देखते हैं, कुछ 7 पर्टिकुलर रिस्ट्रिक्शन के बारे में बात करूंगा कि जो भी मैटर आ रहा है, पहली बात तो वो यूपीआई का हो, अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस, और डेफिनेट मैटर हो। ये नहीं कि कोई भी आपने कह दिया कि इंडिया में जंग छिड़ गई, जंग छिड़ गई, कोई ठीक है, जंग आपका एक अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का है, बट किस देश से छिड़ी, इंटरनली छिड़ी, एक्सटर्नली छिड़ी, क्या हुआ, कैसे हुआ, डेफिनेट मैटर चाहिए, डेफिनेट होना चाहिए, अर्जेंट होना चाहिए। और अब कभी भी आपका एक पर्टिकुलर मैटर से ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए उस एडजर्नमेंट motion में, राइट। साइमल्टेनियसली कुछ रीसेंट इवेंट, कोई अभी गतिविधि हुई हो कुछ समय पहले, उससे जुड़ा हुआ होना चाहिए, और किसी मिनिस्टर के प्रिविलेज के ऊपर कोई सवाल नहीं इसमें होना चाहिए शरीक, क्योंकि कोई अगर ऐसा सवाल शरीक हुआ इस motion के अंदर तो ये तो प्रिविलेज motion बन जाएगा, और वो हम पहले पढ़ चुके हैं, सेपरेट होता है। नेक्स्ट, कोई पर्टिकुलर मैटर पर सेम सेशन में पहले से ही डिबेट हो चुकी है तो उस मैटर को फिर से क्यों उठा रहे हो भाई एडजर्नमेंट motion की शक्ल देकर, इसलिए ये भी एक एक्सेप्शन है, ये भी एक रिस्ट्रिक्शन है। नेक्स्ट, ऐसे किसी मैटर के साथ डील भी नहीं करना चाहिए जो कि सब जुडिस हो कोर्ट में। सब जुडिस मतलब कोर्ट में पहले से ही केस चल रहा हो उस पर्टिकुलर मैटर के ऊपर, एडजुडिकेशन चल रहा हो। और सातवां, ये कोई भी सवाल नहीं उठाना चाहिए इसके थ्रू, किस चीज़ के ऊपर, ऐसी किसी चीज़ के ऊपर जो कि ऑलरेडी किसी और motion के अंदर उठा हुआ है। तो फिर से मैं आपको बता रहा हूँ उल्टे से, आपका एडजर्नमेंट motion से ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं उठना चाहिए जो कि किसी और अलग motion में पहले से ही उठा हुआ है। दूसरी बात, इसके थ्रू आप किसी सब जुडिस मैटर के ऊपर नहीं एडजुडिकेट करवाओगे जो कि कोर्ट के अंदर पहले से चल रहे हैं। थर्ड, अगर आपका कोई भी मैटर पहले से ही उस पर्टिकुलर सेशन के अंदर निपट चुका है, उसके ऊपर डिस्कशन हो चुकी है, डिबेट हो चुकी है, तो फिर से नहीं आएगा सेशन में। नेक्स्ट, प्रिविलेज, पार्लियामेंट्री प्रिविलेज के ऊपर सवाल नहीं उठाएगा, ठीक है, किसी भी मिनिस्टर के, क्योंकि वो प्रिविलेज motion ही है और प्रिविलेज motion सेपरेट होता है, हम अलग पढ़ चुके हैं। किसी एक से ज़्यादा पर्टिकुलर मैटर को इन्वॉल्व नहीं करेगा, और मैटर जो इन्वॉल्व हुआ है वो रिसेंट टाइम में ही हुआ हो, मतलब रिसेंटली अकर हुआ हो, तभी उसकी कोई उपयोगिता होती है डिस्कशन की। कोई पुरानी बात उठा के थोड़ी ना आप कह सकते हो कि एडजर्नमेंट motion लाओ इसके ऊपर। एंड लास्ट, डेफिनेट और फैक्चुअल मैटर होना चाहिए और अर्जेंट होना चाहिए, यूपीआई होना चाहिए, अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का।
अब no confidence motion and confidence motion बड़े सिंपल से दो motion है। हमारा आर्टिकल 75 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कहता है कि हमारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, जिसका हेड प्राइम मिनिस्टर होता है, ये सब कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल हैं लोकसभा के समक्ष। तो अगर लोकसभा के अंदर 50% से ज़्यादा सीटें नहीं होती हैं in favour of the government, तो यूनियन एग्जीक्यूटिव को मतलब गवर्नमेंट को रिज़ाइन करना पड़ेगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को रिज़ाइन करना पड़ेगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स से, ठीक है। तो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल है, सब रिस्पॉन्सिबल है लोकसभा को। रिज़ाइन कर देना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि कॉन्फिडेंस नहीं रहा, मेजोरिटी नहीं रही लोकसभा के अंदर। लोकसभा के अंदर नो कॉन्फिडेंस motion लाया जा सकता है, पर ये विपक्षी पार्टीज लाएंगी, ऑपोजिशन पार्टी लाएंगे। अब इसका विपरीत होता है कॉन्फिडेंस motion, वो सरकार खुद लेकर आती है ये दिखाने के लिए कि हमारे पास 50% से ज़्यादा शक्ति बल है, 50% से ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं लोग हमें, ठीक है। अब नो कॉन्फिडेंस motion जो था आपका, मैंने बताया लोकसभा में आता है, ऑपोजिशन के मेंबर्स लेकर आते हैं। जैसे एडजर्नमेंट motion में हमने पढ़ा था कि 50 मेंबर्स से ज़्यादा उस पर्टिकुलर motion में नहीं होने चाहिए। I repeat, 50 member से ज़्यादा उस motion में सपोर्ट करेंगे तभी motion आपका नो कॉन्फिडेंस motion स्वीकार किया जाएगा, उससे कम पे नहीं एक्सेप्टेबल होता no confidence motion in a particular Lok Sabha. Confidence motion में बता चुका हूँ, इसका बिल्कुल रिवर्स है। कॉन्फिडेंस motion में कॉन्फिडेंस motion होता क्या है, सरकार खुद लेकर आती है। क्यों? ऐसा हो सकता है कि लोग सवाल उठा रहे हो कि सरकार के पास नंबर्स नहीं है, या कोalition गवर्नमेंट चल रही थी, जो अलग अलग पार्टी साथ मिलकर सरकार बना रही है, इसलिए प्रूव करने के लिए कि हाँ कोalition गवर्नमेंट ज़रूर है पर हमारे पास नंबर्स हैं, ठीक है। या लिमिटेड नंबर्स आए थे पर धीरे धीरे लोगों ने सपोर्ट किया, एमपीज ने सपोर्ट किया और आज एक सरकार बन पाई है। इसलिए कॉन्फिडेंस motion सरकार के द्वारा खुद लाया जाता है, यह दिखाने के लिए, राष्ट्रपति को दिखाने के लिए, अप्रूव करने के लिए कि हमारे पास मेजोरिटी है। एंड ये करा जाता है on the floor of the house, ठीक है, लोकसभा में ही दिखाया जाता है। ये आपका होता है कॉन्फिडेंस motion. अगर कॉन्फिडेंस motion पास नहीं हो पाया तो सरकार को रिजाइन करना पड़ता है। अब हमने सेंसर motion और कॉन्फिडेंस motion के बीच का फ़र्क देखते हैं। सेंसर motion भी साथ साथ मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा क्या होता है। नाम से समझ पा रहे होंगे, सेंसर किसी को डांट रहे हैं आप इस motion के थ्रू। नो कॉन्फिडेंस आपको पता था कि अगर नो कॉन्फिडेंस motion एक बार पास हो गया तो उसके बाद सरकार को रिजाइन करना पड़ता है। एक बारी नो कॉन्फिडेंस motion पास हो गया तो सरकार को या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को रिजाइन करना पड़ता है ऑफिस से। पर एक बारी अगर आपका सेंसर motion पास हुआ तो ज़रूरी नहीं है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को रिजाइन करना पड़े, क्योंकि एक मिनिस्टर के खिलाफ होता है, या तो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के खिलाफ होता है, या पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के खिलाफ होता है। तो मैं इसको आपको न्यूमेरिकली अगर समझाऊं, अगर मान लेते हैं हम 70 मैक्सिमम काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के मेंबर हैं, तो या तो ये रेंज है आपकी 1 से लेकर 70 तक किसी के लिए भी आपका सेंसर motion लाया जा सकता है। पर नो कॉन्फिडेंस motion सिर्फ और सिर्फ 70 मेंबर्स के लिए जाएगा। टोटल आपकी लोकसभा की मेंबरशिप या टोटल आपकी काउंसिल ऑफ मेंबर्स के ऊपर नो कॉन्फिडेंस motion लाया जाता है। ठीक है, नो सेंसर motion लाने के लिए रीज़न आपके लोकसभा में प्रस्तुत करने पड़ेंगे कि किस बात पे, क्या कारण है ऐसा कि आप एक पर्टिकुलर मिनिस्टर के खिलाफ सेंसर motion लेकर आ रहे हो। पर नो कॉन्फिडेंस motion के लिए ऐसा कोई स्पेसिफिक रीजन देने की जरूरत नहीं है, आप तो देख रहे हो वेदर सरकार के पास क्या नंबर्स हैं या नहीं है। ठीक है, और एक और पॉइंट है कि ऑब्जेक्टिव क्या होता है इसका। तो सेंसर motion तो एक पर्टिकुलर मिनिस्टर या पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, उनकी पॉलिसी या उन्होंने जो कोई कार्य किया उसके खिलाफ एक तरीके से सेंसर होता है, डांट होती है या फटकार होती है। पर नो कॉन्फिडेंस motion तो ये प्रूव करने के लिए कि क्या majority of the members of Lok Sabha are in favour of particular government, एक पर्टिकुलर सरकार के बारे में क्या मेजॉरिटी ऑफ मेंबर्स पक्ष में है या नहीं है। आगे हम देखते हैं motion of thanks. Motion of thanks कुछ नहीं होता, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। इलेक्शन हुआ जैसे 2019 में भी हुआ, ठीक है। इलेक्शन होने के बाद सरकार चुन के आई, उस टाइम पे सरकार के चुनने के आने के बाद पहले सिटिंग जो होती है उसमें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आते हैं, गवर्नमेंट की जो आने वाले टाइम में पॉलिसीज होंगी उनके बारे में चर्चा करते हैं और चले जाते हैं। ऐसा ही हर बजट, हर सत्र की, हर सेशन की, लोकसभा की हर साल शुरुआत होने के टाइम पे प्रेसिडेंट ऐसे ही संबोधित करते हैं एमपीज को, स्पीच देते हैं एमपीज को। तो फिर से मैं बता रहा हूँ, motion ऑफ thanks एक तो हर जनरल इलेक्शन के बाद लाया जाता है और हर फिस्कल ईयर, हर साल की शुरुआत में उसकी पहली सिटिंग में आपका लेकर आया जाता है राष्ट्रपति के खिलाफ। मोस्टली बजट सेशन से पहले ही होता है motion ऑफ thanks. अब इसका बजट सेशन से पहले ही होता है आपका प्रेसिडेंशियल एड्रेस और उसके बाद आता है motion ऑफ thanks. इसके अंदर प्रेसिडेंट सरकार की पॉलिसीज़ के बारे में बात करते हैं, पिछले सालों में क्या पॉलिसीज़ रही, आने वाले साल में क्या पॉलिसी रहेगी, और ये एक यूके से लिया गया कॉन्सेप्ट है। अब motion ऑफ thanks क्या होता है जो मैं बता रहा हूँ, प्रेसिडेंट ने स्पीच दे दी, स्पीच देने के बाद अब वोटिंग होती है लोकसभा राज्यसभा में। मोस्टली लोकसभा में ही इंपॉर्टेंस होती है इस वोटिंग की, क्योंकि राज्यसभा के पास ऐसा कोई अधिकार नहीं होता इसके motion ऑफ thanks के खिलाफ। वोटिंग होती है लोकसभा में, लोकसभा से पास हो गई, क्योंकि आप देखो ना, अगर किसी चीज़ पर लोकसभा में वोटिंग होती है, पास होने के लिए 50% से ज़्यादा वोट चाहिए, और अगर 50% से ज़्यादा वोट सरकार किसी पर्टिकुलर चीज़ पर गैदर नहीं कर पाई, इसका मतलब जनता का सरकार के प्रति कॉन्फिडेंस नहीं है, सरकार को रिज़ाइन करना पड़ेगा। तो ये सब मेरा आपको समझाने का मकसद ये था कि नो motion ऑफ thanks अगर 50% से ज़्यादा वोट नहीं लाया तो सरकार की हार होगी, सरकार रिज़ाइन भी कर सकती है, government will have to resign also in such circumstance. तो motion ऑफ thanks president के द्वारा की उसकी स्पीच दी जाती है, उसके ऊपर लाया जाता है लोकसभा में, जिसमें वोटिंग होती है। राज्यसभा में भी इस पर वोटिंग होती है, पर राज्यसभा की वोटिंग से ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, लोकसभा की वोटिंग से एक्चुअली फ़र्क पड़ता है।
नेक्स्ट है हमारा no day yet named motion. नाम से ही समझ पा रहे हैं, बहुत सिंपल है, कोई दिन नहीं डिसाइड किया जाता एक पर्टिकुलर motion पर डिबेट के लिए, बस ये कि स्पीकर अपनी स्वीकृति दे देते हैं, पर कोई डेट फिक्स नहीं करी जाती उस डिस्कशन के लिए। स्पीकर देखता है कि अभी मौजूदा हालात में क्या क्या डिस्कशन चल रहा है हाउस के अंदर, और इस समय आपका लीडर ऑफ हाउस से चर्चा की जाती है, और एक बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल भी होती है जिसका आप नाम से समझ पा रहे होंगे काम क्या है, बिजनेस में एडवाइस करना, लोकसभा कैसे कार्य करे उसमें एडवाइस देना। तो इन दोनों स्टेक होल्डर से एडवाइस लेने के बाद एक पर्टिकुलर दिन निर्धारित कर दिया जाता है, कुछ दिन निर्धारित कर दिए जाते हैं, 3 दिन 4 दिन, ये तो बस एक उदाहरण है, ये बस एक एग्जाम्पल है। वो डिस्कशन के लिए दिन निर्धारित करने के बाद उन पर्टिकुलर डेज पर डिस्कशन होता है उस पर्टिकुलर motion पे। तो ये था no day yet named motion. फिर से बता रहा हूँ, स्पीकर क्या करेगा, स्पीकर दो लोगों से चर्चा करेगा, बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल पहली committee, sorry business advisory committee, next leader of house. इन दोनों के साथ चर्चा करने के बाद एक पर्टिकुलर डे या कुछ पर्टिकुलर डेज एलोकेट किए जाएंगे उस पर्टिकुलर motion पर डिस्कशन के लिए। ये सब किया जाएगा यह ध्यान रख के कि अभी हाउस में क्या पर्टिकुलर काम चल रहे हैं, जैसे उन काम से फ्री होते हैं इसके लिए नो पर्टिकुलर motion के लिए जगह बनाई जाएगी। तो कोई दिन नहीं फिक्स होता है, बस ये है कि एक टाइम लिमिट एलोकेट करी जाती है कि within that time such a discussion on such a motion will be held. ना डायलेटरी motion, डायलेटरी शब्द का मतलब ही डिले से बना होता है। तो ये motion लाया जाता है किसी पर्टिकुलर बिल, motion या रेजोल्यूशन के ऊपर डिबेट अभी ना हो, वो डिले हो जाए उस पर्टिकुलर पर्पस के लिए, नाम से ही समझ पा रहे हैं। अब ये कौन ला सकता है, कोई भी मेंबर ला सकता है, किसी भी समय ला सकता है motion के आने के बाद। ठीक है, पहले motion आया, उसके ऊपर वोटिंग होगी, उसके ऊपर किसी पर्टिकुलर बिल के ऊपर डिबेट या रेजोल्यूशन के ऊपर डिबेट आगे टाल दी जाएगी। अब डिबेट डायलेटरी motion के ऊपर सिर्फ उस पर्टिकुलर motion के या उस पर्टिकुलर बिल के रिगार्डिंग में ही होनी चाहिए, कुछ और मतलब एक तरीके से डायलेटरी motion एक तरीके से सरकार का क्रिटिसिज्म भी बन जाता है, वो नहीं होना चाहिए। और अगर ऐसा लगता है स्पीकर को कि ये हाउस का टाइम बर्बाद करने के लिए डायलेटरी motion लेके आया जा रहा है, तो स्पीकर रूल्स की खिलाफत करने के जुर्म में किसी मिनिस्टर, किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को पनिश भी कर सकता है। ठीक है, और डायलेटरी motion ज़रूरी नहीं है स्पीकर के द्वारा स्वीकार ही किया जाए, स्पीकर उसे मना भी कर सकता है। तो डायलेटरी motion का काम क्या हुआ, एक पर्टिकुलर डिबेट किसी बिल या रेजोल्यूशन के ऊपर या motion के ऊपर आगे टाल दिया जाता है। ठीक है, मूविंग अहेड, तो this was the last topic of our different type of motions, क्योंकि ये थोड़ा टाइम रिस्ट्रिक्टेड वीडियो थी। इसमें हमने अलग अलग टाइप के motions जो इंडिया की पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है उन सब पर चर्चा करी। अब मैं आपको ब्रीफली बताऊं हमारा UPSC EPFO course 2020, जिसमें आपको दो पर्टिकुलर कोर्स मिल रहे हैं, बैच 3 एंड बैच 4। बैच 3 है हमारा प्रखर कोर्स, बैच 4 है हमारा एम कोर्स। बैच 3 के अंदर आपको बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश नेचर की वीडियोस मिलेंगी। अभी आपको जैसे टेक्स्ट आपको देखने मिला वो इंग्लिश भी था और हिंदी में मैंने एक्सप्लेन किया, पर आगे आपको टेक्स्ट हिंदी में भी मिलेगा। सारे वर्ड्स सेम जैसे इंग्लिश में मेंशन है वैसे हिंदी में भी होंगे। और हमारा जो एम कोर्स है बैच 4 एम 2020 EPFO M 2020, तो इस कोर्स के अंदर आपको सारी classes which shall be covered completely in English, right? So it will suit the needs, suit those people who actually require videos totally in English, right? So साथ साथ आपको PDFs मिलेंगी, हमारे जो टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं उनकी PDFs मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे, and you will get most qualitative people to work to teach you, जो कि आपके लिए अच्छा मटेरियल प्रोवाइड करेंगे एंड प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी होंगे। और साइमल्टेनियसली आपको डेडिकेटेड स्टाफ भी मिलेगा जो आपकी कोई भी प्रॉब्लम होती है वो उससे डील एग्जाम रिलेटेड उससे आपको डील करके देंगे। So thank you all for watching this video. Thank you.